हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब Channel I S Ansari में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में यहाँ पर आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि आप इस वीडियो को जल्दबाजी में ना देखिएगा। कुछ स्टूडेंट्स वीडियो को जल्दबाजी में देखते हैं और वीडियो को स्किप कर देते हैं, ऐसे में उनकी आधी बातें जो हैं वो समझ में ही नहीं आती हैं और उल्टा सीधा वो सोच लेते हैं। उसके बाद जो कमेंट्स है वो भी उसी टाइप के करते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स को मैं एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आ पाएगा कि वीडियो के अंदर क्या बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करना है, बहुत ही आराम के साथ देखना है ये वीडियो। थंबनेल तो आप देख ही चुके होंगे कि आज की इस वीडियो आपको यहाँ पर कौन सी न्यूज़ मिलने वाली है, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के लिए, चलिए जानते हैं यहाँ पर विस्तार से। और उससे पहले मैं आपसे एक बार गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के लेटेस्ट न्यूज़ आपको समय पर मिलती रहे। सबसे पहले आप देख सकते होंगे यूनिवर्सिटीज़ को प्रमोट करने का फैसला वापस लेना होगा। आप कुछ स्टूडेंट्स ये सोचेंगे कि एक तरफ से सभी यूनिवर्सिटीज़ को और एक तरफ से सभी स्टूडेंट्स को प्रमोट करने का फैसला वापस लेना होगा। तो बस इसी चीज़ का यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहूँगा। बस इसीलिए मैं यहाँ पर आपसे कहना चाह रहा हूँ कि आप वीडियो को इसके मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। जी हाँ दोस्तों, कौन सी यूनिवर्सिटी जिसके साथ साथ कौन से स्टूडेंट्स के लिए फैसला वापस लेना होगा, इसे आपको अच्छी तरह से समझ लेना है। सबसे पहले आप देख सकते होंगे यूजीसी ने सभी यूनिवर्सिटी को फाइनल ईयर की परीक्षाएँ कराना किया है अनिवार्य, इसके लिए गाइडलाइन जारी कर दी है, ये तो आपको पता ही होगा। इसके साथ ही यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा होगा यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर या लास्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स को फाइनल एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा। इसके साथ साथ स्टेट यूनिवर्सिटी और यानी कि यहाँ पर रज्जू भैया जो यूनिवर्सिटी है, प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया राज्य विश्वविद्यालय प्रयागराज, ठीक है, ये इसके बारे में बता दिया। उसके बाद U P R T O U यानी कि उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी प्रयागराज की ओर से सभी स्टूडेंट्स को प्रमोट करने के निर्णय पर यूजीसी ने रोक लगा दी। यानी कि इन यूनिवर्सिटीज़ ने जो यहाँ पर अपने फाइनल ईयर सहित सभी स्टूडेंट्स को प्रमोट करने की बात कही थी, उस पर यूजीसी ने रोक लगा दी है। अब इन यूनिवर्सिटीज़ को फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को प्रमोट करने के लिए नहीं मिलेगा, यानी कि फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनको एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की ओर से इस बारे में शनिवार को निर्देश जारी कर दिया गया है, जिसके बाद अब प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया राज्य विश्वविद्यालय और उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय को अपना फैसला जो है वो वापस लेना होगा। तो आप फ्रेंड्स आप समझ गए होंगे यहाँ पर कौन सी यूनिवर्सिटी के बारे में बात हो रही है, कौन से स्टूडेंट्स के बारे में बात हो रही है। यदि आप वीडियो को स्किप कर देते तो निश्चित रूप से ये चीज़ आपको समझ में नहीं आती और आप वीडियो के नीचे कमेंट्स करते। यहाँ पर केवल फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए बात हो रही है, जो फाइनल ईयर के अतिरिक्त अन्य सेमेस्टर या फिर अन्य क्लास के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर कोई भी बात अभी नहीं हो पा रही है।
अब उन्हें हर हाल में अंतिम सेमेस्टर या फिर अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ करानी होंगी। यूजीसी के निर्देश के बाद अब दोनों ही यूनिवर्सिटी को शासन के निर्देश का इंतज़ार है, यानी कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के निर्देश का इंतज़ार है। इसके बाद आगे का फैसला लिया जा सकेगा। वहीं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी पहले से ही परीक्षा कराने की तैयारी में है। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की ओर से जल्द ही परीक्षा समिति की मीटिंग बुलाकर इस बारे में निर्णय लिया जा सकता है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिला होगा कोरोना के बढ़ते संक्रमण के कारण प्रमोट करने का लिया था फैसला। पिछले दिनों कोविड 19 के मद्देनजर राज्य विश्वविद्यालयों और उनके संगठक कॉलेजों में स्टूडेंट्स को बगैर परीक्षा प्रमोट किए जाने पर सैद्धांतिक सहमति बनी थी। इसके बाद प्रोफेसर राजेंद्र सिंह राज्य विश्वविद्यालय और उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय ने अपने स्तर से इसकी तैयारियाँ भी शुरू कर दी थी। इसी बीच यूजीसी ने शनिवार को स्पष्ट कर दिया कि सभी विश्वविद्यालय गाइडलाइन के दायरे में आते हैं, चाहे वह स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हो या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, सभी को यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के रूल्स को फॉलो करना होगा और जो यहाँ पर यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन निर्देश देंगे उसी के अकॉर्डिंग सभी यूनिवर्सिटीज़ को जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कराना होंगे। यहाँ पर यही चीज़ बताई गई है, वह चाहे केंद्रीय विश्वविद्यालय हो अथवा राज्य विश्वविद्यालय, कोई इसे मानने से इनकार भी नहीं कर सकता है। इसके साथ ही यूनिवर्सिटी के कुलपति जी का क्या कहना है, जो भी दिशा निर्देश मिलता है उसका पालन किया जाएगा। फिलहाल अभी राज्य सरकार के निर्देशों का इंतज़ार है, उसके बाद ही जो फाइनल कार्यक्रम होगा, जो फाइनल रिजल्ट आएगा निकल कर उसे यहाँ पर प्रकाशित किया जाएगा और सभी स्टूडेंट्स को इसके बारे में जानने के लिए भी मिल पाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ अब आप समझ गए होंगे कि आखिर वीडियो के अंदर क्या बताया गया है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.